आदाब नाजरीन मैं आपके साथ इम्राना हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं RN Today News सड़क निर्मान के लिए गर्म कोल तार में भरे टैंकर को ले जा रहा है टैक्टर में रोडवेज बस में पीछे से टककर मार दी टककर लगने से टैंकर में जा रहा गर्म कोल तार छलक कर लोगों के उपर जाकिरा जिससे वह घायल हो गए मामला स्योहारा के धांपो रोड इस्तित गाउं चंचलपुर के पास का है जहां सड़क निर्मान का कारिये चल रहा था हास्ता उस वक्त हुआ जब सड़क निर्मान के लिए गरम कोल तार से भरे हुए टैंकर को ले जा रहे टैक्टर में पीछे से आ रही रोड वेज बसने टककर मार दी धांपुर डीपो की रोड वेज बस सवारियों को लेकर स्योहारा से धांपुर की और जा रही थी बताया जा रहा है कि कोहरे के कारण बस चालक को टैक्टर टैंकर दिखाई नहीं दिया और बस पीछे से टैक्टर टैंकर में टकरा गई टकर लगने से टैंकर में रखा गर्म कोलतार छलक कर टैक्टर में बैठे मजदूरों और सवारियों पर जा गिरा जिसमें 45 वर्षिये विनोध कुमार पुत्र मुकंदी सिंग निवासी मुहला गूंगी सराय 35 वर्षिये मुकीम एहमद पुत्र अमीर एहमद मुहला मुस्लिम चौधरियान 19 वर्षिये विकास पुत्र विनोध कुमार मुहला गूंगी सराय पचपनवर्ष सतीस कुमार पुत्र फूल सिंग मुहला बसंदगर 40 वर्षी हेम राजपुतर जस्वन सिंग ग्राम केशवपूर बुरी तरह जुलस गए मौके पर महजूद ग्रामीर्ड वग्राम परदान अंकित चौधरी ने लोगों के साथ मिलकर घाये लोगों सामुदाइक स्वास्ते केंदर पहुँचाया CHC प्रभारी डॉक्टर विशाल दिवाकर ने बताया कि 6 लोग तारकोल से जुसे हुए थे जिसमें कई लोग 80% से ज्यादा जुलस गए थे सभी को प्रात्मी कुपचार देने के बाद हायर सेंटर के लिए रैफर कर दिया गया है देखते रही है आरेंड टोडे नियूद में अपने घर से आया जल्दी से हम लोगों ने 112 पर और 108 पर फोन करा लेकिन नहीं लगे नहीं उठाई इस बीच में हमने एक त्रीविलर प्लेटी से उन्हें छोटे प्रीविलर में बठागे और सरकार इसकाल पुचाया जल्दी से जल्दी तो यहां पर आलादी कारी आगाई थे पिलिस होके रागई थी नहीं हमने प्रिस को इंफों करा अपने हलका इंचाज को जी मैंने फोन करा उसके बंदर रीच मिनट बार एक्सों साब भीगाडी का है और प्लीस वाल पर जाई तब तक हम अपना जो बीमार लोग ते उन्ह अज एक एक स्वास्टी के एंदे में सुभा तो उसमें क्या मामला है पुरा आज हमारे पास सुभा करीब साथ सबसाथ के आसपास पास प्राइवेट बाहन के दौरा चैंजड लोगों लाए गया जो बुरी तरीकर से तारकोल से जुल्से हुए थे चेरे से लेके नीचे सब्सक्राइब करें के लिए हमारे चैनल आरेंट टोड़े को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक कर